हलो फ्रेंट्स मैं डोटर संजीत आज हम डिसस करेंगे हमारे गुदामार्ग एवं गुदामार्ग के आसपास जो इसकिन होता है यानि जो पेरिनल रिजन है उसमें कई बार खुजली की समस्या इतनी गंभीर हो जाती है कि इसका कितना भी हम ट्रीटमेंट कर ले उसके पश् मलदवार के आसपास जो इचिंग होती है वो उसका मुख कारण क्या है और उसका सबसे बिस ट्रीटमेंट क्या है तो डियर फ्रेंस जो सबसे दो प्रमुख कारण हमने देखें अपनी क्लिनिकल प्रक्टिस में वह है फिशर और फंगल इंफेक्शन इन दो कारणों की वज दो सेंटिमिटर का जो एरिया होता है यहां पर सुमेटिक नरू का इनर्वेशन होता है और कई बार हमारे मलदवार में यहां पर कट लग जाता है यहां पर कट लग जाता है जैसे हमारे होट फड़ जाते है ऐसे ही यह जो एरिया है वो तीयर हो जाता है यानि लोंगी infection हो जी इसकी वज़ा से भी हमें इच्र चोती है तो दोनों वीमारी को कैसे हमगरे हमी सभीक्रों कसे कि लिए कि हमें जो साथब कि थीक करना है थाकि हम अपनी सिवभ्य की समस्य हो ठीक कर लेN या अगर फंगल की वज़ा से हैं, तो हम फंगल ट्रीट मिलनें, तो dear friends, कैसे पहचानेंगे? इचिंग की समश्या, हम लोग differential diagnosis कैसे बनाएंगे? जैसे खुझली, जो हमें हो रही है, यानि इचिंग, इचिंग का दो मुख कारण हमारे NL-Canol के आसपास के एरिया में होता है, एक तो fissure की वज़ा से, एक तो fungal infection की वज़ा से, चाहे fissure होगा, तब भी हमें खुझली होगी, चाहे हमें fungal infection होगा, तब भी हमें खुझली ह है, कि हमें जो यह खुझली हो रही है, वो fissure की वज़ा से हो रही है, या fungal infection की वज़ा से हो रही है, जो fissure होता है, उसमें 4 common symptoms मिलते हमें, खुझली के साथ-साथ, जलन भी हो सकता है, यानि NL-Canol में, जब मल तयक के ले जाएंगे, एक दो घंटे तक हमें मलदवार में जलन होगी, दर्द भी हो सकता है, यानि पेन भी हो सकता है, और हो सकता है, कि जब मल तयक के ले जाएंगे, तो हमारा जो मल आता है बाहर, उसमें एक ब्लेट की लाइनी बन के आ जाए, तो जो fissure होता है, उसमें 4 symptoms होते हैं, जरूरी नहीं कि यह 4 symptoms fissure में एक साथ दिखा जरूरी नहीं कि यह 4 symptoms fissure में आपको दिखाई दें, तो dear friends, अगर मारे यह fissure है और हमें सिर्फ खुझली हो रही है, यानि हमें इचिंग है, तो इसको कैसे पहचानेंगे, dear friends, जो fungal infection होता है, fungal infection में भी खुझली होती है, लेकिन जो यह खुझली होती है, ज़्यादा त जो खुझली होती है, वो मल द्वार के अंदर होता है, तो थोड़ा सा मैं आपको explain करतूं, थोड़ा सा differential diagnosis करने के, अगर हमें fissure की वज़ए से itching होगी, तो वो मल द्वार के अंदर ज्यादा itching होगी, और हमें fungal infection की वज़ए से itching हो रही है, तो वो मल द्वार के आसपा आसपास का है, जो perennial reason है, उसमें जो तौचा का color है, इसकिन का color थोड़ा सा change हो जाता है, कई बार उसका जो उसमें redness आपको लाली पन देखने को मिलेगा, यह जो perennial skin होता है, वो लाल-लाल हो जाता है, यहां की खाल अगर आप देखें, जैसे माल यह मल द्वार है, नॉमल इसकिन है, तो नॉमल इसकिन की तरह देखेगा है, जैसे आज पर, लेकिन जहां पर fungal infection जाता होंगी, वहां की जो खाल होती है, वो थोड़ा सा छुने पे हलका सा मोटा मोटा फील होता है, हलका सा hardness वहां पे फील होता है, ऐसा हमने clinical practice में देखते हैं रोज, कि जो भी patient, fungal infection की वज़ा से itching कंप्लेंड करते हैं, वहां की खाल में थोड़ा सा changes होते हैं, यह differential diagnosis बनाने में हमें help करता है, जब हम पर एक्टर examination करते हैं, कोई patient अगर हमाई पास आता है, कि हमें itching की समस्या है, तो हम दोनों को differential diagnosis बनाते हैं, तो एक में हम यह देखते हैं, कहीं मलदव में cut तो नहीं लगा है, अगर cut लगा है, तो जो फिशर का patient है, वो itching हमें बता रहा है, अगर cut नहीं लगा है, कोई भी anal canal के आसपास कोई भी हमें changes नहीं दिखाए दे रहे हैं, तो इस skin इसके आसपास में जो skin है, उसका color कैसा है, वहां पे hardness तो नहीं है, वहां पे redness तो उसकी जो खाल है, वह मोटी तो नहीं हो गई है, तो ऐसे हम पहचानते हैं, कि जो हमें ये itching की समस्या है, वह फिशर की वज़ा से है, या fungal infection की वज़ा से है, फिर से मैं repeat करता हूँ, फिशर में चार symptoms मिलते हैं, बहुत common, itching, यानि खुजली होना, burning, मलत्या के पश्यात, हमें जलन होना, और ये जलन दो-तीन घंटे तक रहती है, पेन, दर्द मलत्या के बाद हो सकता है, दो घंटे दर्द रहे, या हो सकता है, पूरा दिन भर दर्द रहे, और कभी-कभी थोड़ी बहुत bleeding होती है, तो dear friends, और जरूरी नहीं कि ये चारो symptom एक साथ हो, फिशर में कई बार केवल खुजली होती है, या केवल जलन होता है, या केवल दर्द होता है, या केवल bleeding होती है, हो सकता है, दो सिंटम एक साथ आ जाए, खुजली जलन, जलन दर्द या bleeding के साथ पेन, तो dear friends, हम ऐसे differential diagnosis बनाते हैं, खुजली के patient में, कि ये patient जो है, वो खुजली जो है वो fungal infection की वज़े से, या फिचल की वज़े से, dear friends, treatment, treatment की बात करें, तो फिचल का जो treatment है, वो हम छार सूत्र भी द्वारा करते हैं, हचा, एक चीज और होती है, जो फिचल का patient होता है, उसमें अगर chronic patient है, तो आप देखेंगे, तो उसमें थोड़ा सा, जो skin होती ही, वहाँ तो बाहर आपको लटकता हुआ दिखाई दगा, जिसे हम sentinel tag या skin tag बोलते हैं, तो dear friends, ये भी फिचल को पहचाने की एक differential diagnosis बनाने में हमें help करता है, treatment की बात करें, तो dear friends, फिचल में छार सूत्र भी दी, सबसे बेस्ट होती है, छार सूत्र में क्या करते है, यहाँ पे, जह हो जाता है, तो itching अपने आप सही हो जाती है, लेकिन जो अगर हम fungal infection की वज़े सामाय पास itching का patient है, तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले, जब भी fungal grow करेगा, यहाँ पे, हमारे मलदवार के आसपास, या growing reason में, जब fungal grow करता है, तो सबसे मुख की कारण होता है, व हमेसा dry रखे, हमेसा उसको dry रखा जाए, उसके साथ साथ हम कोई भी dusting powder यूज कर सकते हैं, यानि dry करने के लिए, कई बार होता है, हम पैदल चल ले होते हैं, या कहीं ऐसे जगे हैं, ज़्यादा पसीना हमारे body में आ रहा होता है, तो मलदवार के आसपास, ज़्यादा पस मौडन में भी dusting powder आते हैं, और आरवेद में भी आते हैं, जैसे क्यूटिस आरवेद में powder आता है, हम लोग anti-fungal के रूप में use करते हैं, क्यूटिस वासु कमपनी का, इसके साथ साथ मौडन में भी बहुत सारे dusting powder आते हैं, फंगल टीट्मेंट के लिए, जैसे कैंडिट इस टाइब के dusting powder आते हैं, उसके पश्चार अगर उससे भी नहीं सी हो रहा है, तो हम जैसे modern में बहुत सारे anti-fungal creams आती हैं, फ्लूकोनाजोर, इट्रक, जैसे लूली कोलनजोल के, वहां पे आप creams यूज कर सकते हैं, क्लोट्राइमाजोल्स, और अगर आरवेद में देखें, या capsule के form में देखें, तो modern में भी बहुत सारे ऐसे anti-fungal tablets से capsule के form में medicine आती हैं, जिसका हम according to chicken suck, आप किसी भी chicken suck की सला से इसको ले सकते हैं, और यह पूर्ण लूप से ठीक हो जाता है, ऐसे कई patient हम लोग देखें हैं, जो 3-4 साल से लगातार itching की समस्चा से गलस आप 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